हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Account Sure Solution में। आज का जो अपना टॉपिक है Busy 21 का 3.4 जो वर्जन आया था, इसमें कुछ अपडेट आया था Validate HSN Online। इस फीचर्स में नया अपडेट आया है, ये मैं आपके लिए बता देता हूं कि इसमें क्या अपडेट आया है। आपको ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है, जीएसटी मिस यूटिलिटीज़ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो Option आपके सामने नज़र आ रहा है Validate HSN Online, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल HSN पे आपको क्लिक करना है। आपके जो भी प्रोडक्ट है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। लोड डेटा पे आपको क्लिक करना है। लोड डेटा पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपके जितने भी आइटम होंगे वो सारे आइटम आपके सामने आ जाएंगे। इसका जो स्टेटस है अभी यहाँ पे ब्लैंक आ रहा है और इसकी जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में भी इसका ब्लैंक आ रहा है। तो यहाँ पे आप जैसे इस आइटम को सेलेक्ट करते हो, मैंने फर्स्ट आइटम सेलेक्ट कर लिया है, यहाँ से आपको F2 करना है। जैसे आप F2 करते हो तो आप देख पा रहे हो कि ये जो मेरे पास HSN number है ये वैलिड है और ये इसकी जो डिस्क्रिप्शन है वो मेरे सामने आ चुकी है। इस तरह से आप अपना जो भी HSN number है उसको आप अपडेट कर सकते हो। यहाँ से मैंने जो भी मेरे जितने भी प्रोडक्ट है यहाँ से मैंने सेलेक्ट कर लिए हैं। जैसे मैं इसको F2 करूँगा, F2 करने के बाद मेरे पास 13 जो प्रोडक्ट है, जो HSN है मेरे पास, जो मैंने डाल रखे हैं, ये इनवैलिड HSN है, यानी मैंने गलत डाल रखे हैं, इस नाम से कोई HSN नहीं है। और ये जो नीचे के जो प्रोडक्ट है, जैसे मैंने इसका जो भी HSN number डाल रखा है तो इसकी Descrption Automatic Busy Software ने पिकअप कर ली है। तो इस तरीके से आप अपने Busy Software का जो नया अपडेट आया है Busy 21 Rel 3.4, इससे आपके जो भी प्रोडक्ट है, जो भी आपने HSN number डाल रखा है तो उसको वैलिडेट कर सकते हो और आपकी जो डिस्क्रिप्शन है वो ऑटोमेटिक पिकअप हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने जो भी HSN number है उसको आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट जो इसमें चेंज आया है वो मैं आपके लिए बता देता हूँ कि मेरे पास जैसे मैं किसी भी आइटम को खोलता हूँ, नया प्रोडक्ट जैसे मैं बनाता हूँ, मैंने जैसे मोबाइल मैंने नया प्रोडक्ट बना लिया है, नोकिया मैंने इस पे लिख दिया है।
यहाँ पे मैंने ग्रुप सेलेक्ट कर लिया है और इसको पीस में कर लिया है। मैंने आइटम बना लिया है, मोबाइल है नोकिया का। और इसके बाद जैसे मैंने इसका ग्रुप सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे इसकी जीएसटी मैंने सेलेक्ट कर ली है, जैसे इसमें 18% का जो जीएसटी टैक्स होता है। इसके बाद जैसे मैं इसका एचएसएन नंबर लिखता हूँ 8517, तो यहाँ पे पहले ये Option नहीं था, ये अभी जो नया वर्जन अपडेट हुआ है Busy 21 का 3.4 जो वर्जन नया जो अपडेट हुआ है, इसमें ये Option आया है कि आप यहाँ से जैसे ही आपने HSN number एंटर किए तो यहाँ से इसको वैलिडेट कर सकते हो। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने नज़र आ रहा है कि टेलीफोन सेट, इसका जो भी मोबाइल से रिलेटेड इसका HSN नंबर है और ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हो। अगर इसका अगर आप चेक करना चाहते हो तो यहाँ पे इस पे search H S N H S C code पे आप क्लिक कर सकते हो, ये विंडो आपके सामने खुल जाएगी और यहाँ पे आप लिख सकते हो कि 8517 जैसे आप लिखोगे तो यहाँ से सर्च कर सकते हो। यहाँ पे इसका अगर 8 डिजिट आपको मालूम नहीं है, आपका जैसे जो परचेज आता है किसी छोटे डिस्ट्रीब्यूटर से आपके पास कोई परचेज आया है, उसने 8 डिजिट नहीं लिख रखे हैं, अगर आप 8 डिजिट की श्रेणी में आते हो तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आपका HSN नंबर है जो क्या लिखना है आपको। जैसे यहाँ पे 85171211, तो इसका HSN नंबर 8 डिजिट में है और इसका जो 4 डिजिट में है और ये 2 डिजिट में है, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। दूसरा जो यहाँ से अगर आप चेक करना चाहते हो कि यहाँ पे आपने H S N H S C description आपने लिख दिया है, जैसे अगर मैं ऑयल यहाँ पे लिखता हूँ तो ऑयल से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट होंगे या फिर जितने भी HSN Code होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ से आप ऊपर से चेक कर सकते हो, ये आपके सामने ऑयल से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट है, जो भी डिस्क्रिप्शन ऑयल से रिलेटेड है, ये आपके सामने आ चुकी है। अगर आप यहाँ पे जैसे पेट्रोल लिख देते हो, पेट्रोल मैंने एंटर कर दिया है और यहाँ पे जैसे आप सर्च पे क्लिक करोगे तो पेट्रोल से रिलेटेड जो भी HSN नंबर है वो आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हो। और आप जैसे अपना कोई सा भी नया आइटम बनाते हो तो आप ये जो नया Option आया है इसकी मदद से इसको डायरेक्ट यहाँ से वैलिडेट कर सकते हो, ताकि आपको पता चल जाए कि ये HSN नंबर जो आप डाल रहे हो ये बिल्कुल सही है। ये आपका जो मोबाइल है, मोबाइल से रिलेटेड HSN नंबर है, ये यहाँ पे सेलुलर नेटवर्क ये सारा सब कुछ लिखा हुआ है। तो यहाँ से इसको कर देना है आपको ओके और इसके बाद कर देना है आपको इसको सेव। आप जो भी नया आइटम क्रिएट करते हो तो यहाँ से डायरेक्ट इसको जो भी HSN नंबर एंटर करते हो तो यहाँ से इसको वैलिडेट ज़रूर करना है, ताकि आप चेक कर सको। आप जैसे आपकी GSTR-1 की रिपोर्ट भेजोगे तो उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। आप जिस भी श्रेणी में आते हो अगर आप 4 डिजिट की श्रेणी में आते हो या फिर 6 डिजिट की जो श्रेणी में आते हो तो उस हिसाब से यहाँ से सर्च कर सकते हो। आप जैसे यहाँ पे वैलिडेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप चेक भी कर सकते हो कि अगर आपके पास 4 डिजिट में आपके HSN नंबर है तो यहाँ से आप 8 डिजिट का सर्च कर सकते हो। इस तरीके से ये जो भी 8 डिजिट का है वो आप HSN नंबर लिख सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.